तो गैस आपका पॉइंट न्यूज़ के नए एपिसोड में बहुत स्वागत है और आज हम बात करेंगे ZeePlex के बारे में। तो बेसिकली ये जी की सिनेमा टू होम सर्विस है जो फीचर करता है बॉलीवुड की न्यूली रिलीज्ड मूवी डायरेक्ट आपके होम में, वो भी टीवी पे, सेट टॉप बॉक्स पे, मतलब समझ रहे हो ना। अगर मैं आसान भाषा में आपको समझाना चाहूँ तो आप टाटा स्काई बॉलीवुड प्रीमियर को तो जानते ही होगे और डिश टीवी बज सिनेमा जानते ही होगे, क्योंकि हर डीटीएच ऑपरेटर के पास ऐसे चैनल्स होते हैं, पर ये चैनल्स नहीं होते, इन्हें सर्विस बोलते हैं। जैसा टाटा स्काई बॉलीवुड प्रीमियर, वो एक टीवी चैनल नहीं, एक सर्विस है जिसमें आप हंड्रेड रुपीज़ दे के कोई सी भी न्यूली बॉलीवुड रिलीज्ड मूवी देख सकते हैं। और वो Bollywood movie means in sense कहने का मतलब है डिजिटल रिलीज़ जब उसका हो जाता है तो वो मूवी आप Bollywood Tata Sky Bollywood premiere पे देख सकते हैं। लेकिन अब वही चीज़ हो रही है ZeePlex पे। जी ऐसा पहला नेटवर्क बनने जा रहा है जो खुद की सर्विस चालू कर रहा है। मैं याद दिला दूँ, यह सर्विस है, कोई चैनल नहीं। तो मीन्स जैसे कोई नई मूवी है वो सिनेमास में रिलीज़ हो गई, अच्छा खासा कमा लिया, तो अब जी उसका डिजिटल ब्लू रे रिलीज़ कर देगा, तो वो ब्लू रे जी फाइव नाम के ऐप पे तो आएगा ही आएगा, साथ ही में आप उसे ZeePlex चैनल पे भी देख सकते हो, यानी जी सिनेमा एंड पिक्चर्स, इन दोनों चैनल से पहले उसका प्रीमियर एक सर्विस पे हो जाएगा। और इसकी मैं कॉस्ट बता दूँ, आप सोच रहे होंगे तो टाटा स्काई बाकी सारे ऑपरेटर सौ एटी फाइव रुपीज़ दे के हमसे मूवीज़ देखने के तो पैसे लेते हैं, तो ZeePlex इस मामले में बहुत सस्ता है। ZeePlex के चार्जेस हैं टेन रुपीज़ ओनली। जैसे कोई सी भी मूवी आप सिर्फ टेन रुपीज़ में देख सकते हो, KhaaliPeeli भी। और चलो आप अपनी नेक्स्ट स्टोरी की बात करते हैं। वैसे मैं दस रुपये दे के भी मूवी नहीं देखूंगा, बॉयकॉट माने बायकॉट, नेपोटिज्म मुर्दाबाद। तो चलो अब बात करते हैं Tenet की। तो Tenet जो मास्टरपीस है मेरे अकॉर्डिंग, तो Tenet कोरोना की बंधनों को तोड़कर सिनेमास में रिलीज़ हो गई, लेकिन इंडिया में नहीं, अमेरिका में। खैर कई लोगों को डर था कि ऐसे टाइम में रिलीज़ हो रही है मूवी अच्छा कमा नहीं पाएगी, लेकिन लॉकडाउन के चलते मीन्स इन सब चीज़ों को, कोविड पेंडेमिक को देखते हुए Tenet ने काफ़ी अच्छी खासी कमाई कर ली है। तो Tenet ने 10 दिनों में 150 मिलियन डॉलर्स कमा लिए हैं, यानी 15 करोड़ डॉलर्स Tenet ने कमाई कर ली है। मुझे ये काफ़ी अच्छा नंबर लग रहा है, अच्छी खेल गई Tenet. और जो लोग टेंस है कि ये इंडिया में आएगी कि नहीं आएगी, तो भाई साहब ये बता दूं ये मूवी हिंदी में डब हो चुकी है, लेकिन अब हमें वार्नर ब्रोस के कंफर्मेशन की वेट है कि ये दिवाली के टाइम सिनेमास में रिलीज़ की जाएगी या डायरेक्ट ओटीटी प्लेटफॉर्म को गौर में रखते हुए ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ कर दी जाएगी। अगर ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ हुई तो इंडिया में एचबीओ मैक्स तो हो है नहीं, तो वो सीधा अमेज़न प्राइम वीडियो पे लॉन्च कर दी जाएगी। चलो अब अपनी नेक्स्ट स्टोरी के बारे में बात करते हैं। Enola Holmes जो हिंदी में भी अवेलेबल होगी नेटफ्लिक्स के थ्रू और जल्दी रिलीज़ होने वाली है। और इस मूवी की एक्साइटमेंट इतनी है कि नेटफ्लिक्स ने काफ़ी अच्छी मेंबरशिप गेन की है। कोई बड़ी खबर नहीं है, पर खाली नहीं रखना था स्लॉट और ये मूवी सितंबर 23 को लॉन्च होगी। अब बात करते हैं ब्लैक विडो की। तो ये देखो, ये चार्ट देख रहे हो ना, एक सर्वे हुआ था, एक वेबसाइट ने सर्वे किया था, उसके अकॉर्डिंग लोग ये चाहते हैं कि मूवी सिनेमा में रिलीज़ हो ओटीटी प्लेटफॉर्म में रिलीज़ हो, या कईयों के तो मिक्स रिएक्शन। तो भैया आपके क्या रिएक्शन है ये मुझे ज़रूर बता देना नीचे कमेंट्स में। यार प्लीज़ कमेंट किया करो, मेरा मन नहीं करता वरना वीडियो बनाने का। तो आज के लिए इतना ही, जय हिंद, टाटा, बाय बाय।